का गृह अध्ययन पर स्वागत है। साथियों मैं आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें आपको बताया जाएगा कि केवी ने KVS ने class 1 यानी जो नया सेशन है 2023-24 उसके लिए एडमिशन शेड्यूल जो है जारी कर दिया है, जिसमें class 1 के किस तरीके से, किस डेट से किस डेट तक ऑनलाइन आवेदन होंगे उसके बारे में बताया गया है और बाकी क्लासेस के बारे में भी बताया गया है। तो पूरा शेड्यूल जो है इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। तो <clears throat> जल्दी से हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और सभी से मैं कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक देखें, जिसमें आपको अच्छी तरीके से जानकारी मिल जाएगी कि किस क्लास का एडमिशन की क्या डेट है और हमें कैसे कैसे इस प्रोसीजर से गुजरना होगा। तो इसका पूरा प्रोसीजर जो है आपको इस वीडियो में समझने के लिए मिलेगा। तो ज़्यादा देर न करते हुए जल्दी से हम वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे मैं पहला कहना चाहूँगा, जो भी चैनल पर नए हो और जो भी आगे KVS में एडमिशन से रिलेटेड जो भी जानकारी चाहते हो उसके लिए चैनल को subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ठीक है। और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी आपके मन में कोई डाउट हो KVS में एडमिशन से रिलेटेड वो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो आइए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए साथियों, यहाँ लिखा हुआ है प्रवेश के लिए समय सारणी शेड्यूल फॉर एडमिशन 2023-24 है ना। 2023 के लिए जो 23-24 के लिए जो है यहाँ पर KVS ने जो है समय सारणी जो है टाइम टेबल का अनाउंस कर दिया है कि किस तरीके से जो है सेशन में KVS admission लेने वाला है। तो यहाँ पर पूरा एडमिशन शेड्यूल आपके सामने मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, इसको आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अगर आप देखिए, यहाँ लिखा हुआ है the admission schedule for the session 23-24 will be as under. अगर हम बात करें प्रवेश के लिए विज्ञापन, जो एडवर्टाइजमेंट आने वाला है वो 25 मार्च तक जो है अधिकतर जो स्कूल्स हैं वो अपने स्कूल्स की वेबसाइट पर जो है अनाउंस कर देंगे। यानी 25 मार्च तक सारे स्कूलों को अपने जो है विज्ञापन जो है जारी कर देना है। और जो पेरेंट्स हैं जो भी अपने बच्चे का एडमिशन class 1 में फ्रेश एडमिशन कराना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा, जो आप किसी भी साइबर कैफ़े से जाकर करवा सकते हैं, इसके लिए आपको पहले स्कूल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो या फिर अगर आपके फ़ोन में android app हो तो वहाँ से भी जो है इसको केंद्रीय विद्यालय का, तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं। वो आगे इस वीडियो में भी समझाया जाएगा। <clears throat> तो उसकी जो डेट स्टार्ट होगी वो on twenty seventh of March ten A M onwards, यानी कि 27 मार्च को दिन में दस, सुबह 10 बजे से जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे, यानी पोर्टल खुल जाएगा, वहाँ जाके आप फिर जो है अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो लास्ट डेट है वो अप्लाई करने की वो सेवनटीन्थ अप्रैल और शाम को 7 बजे, यानी सेवनटीन्थ अप्रैल, यानी कि आप 27 मार्च के सुबह 10 बजे से लेके 17 अप्रैल शाम 7 बजे, बजे तक जो है class 1 के एडमिशन के लिए इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
अच्छा, अगर हम बात करें इसकी लिस्ट जारी करने की, तो इसमें जो लिस्ट जारी होंगी, जो इसका रिज़ल्ट आएगा, वो पहली लिस्ट जो जारी होगी वो 20 अप्रैल को जारी होगी, यानी 17 अप्रैल तक आवेदन लिए जाएंगे और 20 अप्रैल को जो है इसकी लिस्ट जारी हो जाएगी, जो पहली लिस्ट होगी। ठीक है, तो उसमें जिनका भी नाम आया होगा कैटेगरी वाइज, सबसे पहले आप जानते हैं कि टेन जो आ, पहले 10 सीटें जो होती हैं वो हर क्लास में 40 सीटें रिजर्व में पर एडमिशन होना होता है। तो उसमें 10 सीटें जो होती हैं आरटीई के अंतर्गत, सबसे पहले आरटीई की लॉटरी निकलेगी, उसमें जिनका आएगा वो टॉप पर रहेंगे। उसके बाद जो है आपके फिजिकली हैंडीकैप्ड वाले बच्चे आ जाते हैं, फिर बाकी कैटेगरी 1, कैटेगरी 2, फिर S C S T O B C, इस तरीके से जो है, और फिर बाकी जो कैटेगरी थर्ड फोर्थ फिफ्थ है सिक्स तक उनका जो है एडमिशन होता है। तो ये जो है फर्स्ट लिस्ट जो जारी होगी इसके इस प्रायोरिटी को देखते हुए वो 20 अप्रैल को जारी होगी, तो उन पर एडमिशन होंगे। <clears throat> अगर बाई चांस सीटें खाली रह जाती हैं तो सेकंड लिस्ट जो है वो स्कूल जारी करेगा 28 अप्रैल को। ठीक है, अगर उसके बाद भी अगर सीटें खाली रह जाती हैं एडमिशन के बाद, तो जो तीसरी लिस्ट जारी होगी वो 4 मई को जारी होगी। ठीक है, अब इसमें यहाँ पे <clears throat> यानी इन डेट्स में जो काम होने वाला है वो क्या-क्या होने वाला है, सभी पंजीकृत विद्यार्थियों की चयनित और प्रतिष्ठित अनंतिम सूची का प्रदर्शन होने वाला है। और इसमें सबसे पहले जो है आरटी के अंतर्गत आने वाले बच्चों को प्रायोरिटी दी जाएगी, उसके बाद कैटेगरी 1 और 2 और साथ में फिजिकली हैंडीकैप्ड, और इसके बाद जो बाकी रिजर्वेशन कोटा में आते हैं जैसे एस टी ओ बी सी वगैरह और कैटेगरी थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, तो वो को जो है इसमें प्रायोरिटी दी जाएगी, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। अब बाकी जो शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत एवं अनुसूचित जाति और जनजाति और जो बाकी जो अगर पर्याप्त आवेदन नहीं प्राप्त हुए तो उन लोगों के लिए अलग से जो है आ, लिस्ट जारी हो सकती है, उसके लिए नोटिफिकेशन, अगर इन सब के बाद भी सीटें नहीं भरती तब इनके लिए जो है दोबारा से निकलेगा, वो उसके लिए डेट है 3 मई। वैसे अधिकतर जो है ऊपर के प्रोसेस में ही सीटें भर जाती हैं और उनके लिए जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे वो 4 मई से 11 मई तक चलेंगे और उनके लिए जो लिस्ट का प्रदर्शन होगा वो 18 मई से 25 मई के बीच में होगा। ये तब होगा जब आपका पहला वाला स्टेप में अगर सीटें नहीं भरी जाती हैं। ये तो गई <clears throat> class 1 के एडमिशन की सारी डिटेल। लेकिन अगर कोई पेरेंट्स class 1 के अलावा किसी और क्लास में एडमिशन चाहता है तो वो इस स्कूल तभी जारी करता है <clears throat> अगर किसी क्लास में सीटें खाली होती हैं। तो class 2 और बाकी कक्षाओं का जो पंजीकरण वो ऑफलाइन मोड में होता है, वो आपको विद्यालय में जाकर ही पता करना पड़ता है। जिस स्कूल में भी आप अपने बच्चे को एडमिशन दिलाना चाहते हैं वहाँ पे से आप संपर्क बनाए रखें। तो उसके लिए जो एडमिशन स्टार्ट होंगे 3 अप्रैल से 12 अप्रैल के बीच में आप जो है वहाँ जाके ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं अगर वहाँ पे सीट खाली है। इसमें इलेवेंथ क्लास शामिल नहीं, क्योंकि इलेवेंथ क्लास का एडमिशन तभी होगा जब टेंथ क्लास के बोर्ड एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा। बाकी क्लासेस की बात हो रही है ये, है ना। तो ये इसके लिए आप जिस स्कूल में भी एडमिशन दिलाना चाहते हैं तो आप उस स्कूल में 3 अप्रैल से 12 अप्रैल के बीच में, बल्कि पहले से जाके पता करते रहें और फिर 3 से 12 के बीच में जो आप अपने प्रोसेस को अंजाम दे सकते हैं। फिर बाकी जो class 2 और आगे की कक्षाओं की सूची जब जारी होगी, लिस्ट की किसको मिला है एडमिशन, वो 17 अप्रैल है उसकी लिस्ट जारी करने की, यानी 17 अप्रैल को उसका रिजल्ट आ जाएगा।
और उनका जो एडमिशन चलेगा वो 28 से 29 अप्रैल के बीच में चलेगा। यानी अगर क्लास इलेवन को छोड़ जाएँ तो बाकी क्लासों में class 1 भी और ये जो बाकी क्लासेस सबका टोटल एडमिशन जो प्रक्रिया पूरा प्रोसेस निपटाने की जो लास्ट डेट है 30 जून, यानी 30 जून तक सारी क्लासेस के जो एडमिशन है फाइनल हो जाएंगे। इसमें इलेवेंथ क्लास शामिल नहीं है। <clears throat> अगर हम बात करें इलेवेंथ क्लास की एडमिशन की, तो जब भी टेंथ क्लास का बोर्ड का रिजल्ट आएगा तो उसके 10 दिन के अंदर, यानी रिजल्ट आने के अगले जो नेक्स्ट 10 डेज होंगे उसमें जो है इलेवेंथ क्लास के लिए रजिस्ट्रेशन होगा एडमिशन के लिए। और उनकी जो लिस्ट जारी होगी वो रिज़ल्ट आने के 20 दिन के अंतर्गत अंतर अंतर जो है लिस्ट का डिस्प्ले हो जाएगा। और उनका जो एडमिशन होगा वो <clears throat> जब लिस्ट जारी हो जाएगी तो उसके बाद एडमिशन प्रोसीजर शुरू हो जाएगा। लेकिन ये सिर्फ केवी के बच्चों के लिए होगा, ये सिर्फ फॉर केवी स्टूडेंट के लिए इतना टाइम, यानी जो ऑलरेडी केवी में पढ़ रहे होंगे। लेकिन अगर केवी से बाहर और उसके बाद भी अगर सीट खाली रह जाती है तब जो है जो नॉन केवी स्टूडेंट्स हैं, यानी जो पहले से केवी में टेंथ उन्होंने कहीं और से किया है, केवी से नहीं किया, लेकिन वो इलेवेंथ में केवी में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो जब अगर केवी के स्टूडेंट से सीट खाली रह जाती हैं तो उसके बाद उनका एडमिशन पॉसिबल हो पाएगा। और इलेवेंथ क्लास में भी जो है प्रवेश की जो अंतिम तिथि है वो क्लास टेंथ के रिजल्ट के तीस दिन के भीतर है। तो यानी इस तरीके से ये सारा जो है एडमिशन <clears throat> प्रोसीजर चलेगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको एक पूरा ये एडमिशन प्रोसीजर समझा दिया है। अब जो मेन डॉक्यूमेंट्स की बात आती है, जो अगर class 1 के पेरेंट्स की बात करें तो इसमें आपका जो मेन सबसे ज़्यादा है, एक तो बर्थ सर्टिफिकेट बच्चे का होना चाहिए जो एज ऑफ प्रूफ के तौर पर लिया जाएगा, आधार कार्ड होना चाहिए बच्चे का, है ना, उसमें सेम जैसा बर्थ सर्टिफिकेट में नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह है वो आपके आधार कार्ड में भी होनी चाहिए, एड्रेस वगैरह, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, रेजिडेंस सर्टिफिकेट, और इसके अलावा माता पिता का ही होगा वो, और साथ में माता पिता का अपने अपने आधार कार्ड भी होना चाहिए। अगर बच्चा किसी कैटेगरी के अकॉर्डिंग एडमिशन लेना चाहता है, फिजिकली हैंडीकैप्ड है, तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। हालांकि ये अगर आपका उस समय पॉसिबल भी नहीं है तो आप बाद में जमा कर सकते हैं एडमिशन के कुछ दिन बाद भी, इसके लिए टाइम आपको स्कूल से मिल जाता है, लेकिन है पहले से तो अच्छी बात है। और इसके अलावा <clears throat> अगर कोई एस सी, ओ बी सी या एस टी किसी भी कैटेगरी से है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं। और अदर क्लासेस में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिर जिस क्लास से भी आप पढ़कर आए हैं तो उसमें उसका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, तो यानी टीसी होनी चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा फ़ोटोज़, पासपोर्ट साइज़ तो वो होते ही होते ही हैं, और ब्लड ग्रुप, ब्लड टेस्ट भी करा कर रख लीजिए, ये भी जो है जमा होता ही है क्योंकि स्कूल में लिखा जाता है, तो वो भी आपके पास होना चाहिए। हालांकि अगर एट ए टाइम नहीं होगा एडमिशन के तो आप बाद में भी कुछ दिन बाद इसको जमा कर सकते हैं। तो <clears throat> अगर आपके फॉर्म में कोई कमी पाई जाती है, कुछ होता है, या कहीं आप आ, कुछ भी गड़बड़, कोई भी प्रूफ जो आपका ट्रुथ नहीं निकलता है तो उस कंडीशन में ये स्कूल पे पूरा अथॉरिटी है कि वो आपके एडमिशन को कैंसिल भी कर सकता है। तो इसलिए आपके डॉक्यूमेंट्स सही होने चाहिए। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपके मन में इस चीज़ से रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो कैसी लगी ये भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।